दोस्तो प्राइम टाइम खबर में आपका स्वागत है। लिस्ट मनाई है उसमें उनका भी नाम है जिन्दगी को बिना पॉस बटन के जीने वाली शिल्पा का नाम उन 43 गवाहों की लिस्ट में है जिसे पुलिस ने कुंदरा के खिलाफ गवाही के लिए तयार किया है पुलिस की चार शीट में शिल्पा ने जो कुछ कहा है उससे यह बात शीशे की तरह साफ हो गई है शिल्पा अपने पती राज कुंदरा को उनके ही हाल पर छोड़ देना चाहती है शिल्पा ने पुलिस को ऐसा कोई बयान नहीं दिया जिससे यह लगे कि राज को उन पर लगे आरोपों से बचाना चाहती है वह अब इस फैसले पर पहुँच चुकी है कि राज ने जो कुछ किया है उसे वह खुद ही भुगते हैं वह इन सब पचणों से दूर ही रहना चाहती हैं अपने बयान में शिल्पा ने साफ साफ कहा है कि मैं अपने कामों में इतना व्यस्त रहती थी कि राज के कामों और उस पर राज का जवाब था अब वह उनके साथ नहीं है पिछले कुछ दिनों में शिल्पा ने जिस तरह गणपती की पूजा की और विसर्जन किया फिर मां वैश्नोदेवी के दर्शन करने गई उससे तो लगा था कि सब कुछ के बावजूद शिल्पा यह जरूर चाहती है क कि उनके पती आरोपों से बरी भी हो जाएं भले ही वह बाद में तालाक लेकर स्वतंत्र जीवन बिताएं लेकिन पुलिस की गवाही लिस्ट में नाम आने की खबर से हर कोई हैरत में पढ़ गया है अब तो बात साफ हो गई है कि वह ऐसा इसलिए कर रही है ताकि राज कु और पर हर किसी को अपनी जिंदगी अपने तरीके से जीने का हक है मगर राज कुंद्रा ऐसे पती रहे हैं जिनोंने शिल्पा पर कोई अत्याचार नहीं किया बलकि बेहिंत हाप पैसों की बारिश की ऐसे में उनका यह कदम अटपटा और हैरत भरा जरूर लगता है मुंब अलावा फरार आरोपी यश्ठाकुर लंदन निवासी कुंद्रा के जीजा प्रदीबख्षी के खिलाफ आरोप तै किये गए हैं अब देखना यह होगा कि शिल्पा शेटी गवाही में क्या बयान देती है